Hi everyone, कैसे हो आप सभी लोग? आई होप आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं राहुल जायसवाल एंड स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर हमारे यूट्यूब चैनल JR Tutorials में। फ्रेंड्स, आज अगेन आपके सामने एक most important one shot revision video लेकर आ चुका हूं दोस्तों, जिसमें आज के दिन हम लोग पढ़ने वाले जो हमारा सब्जेक्ट होने वाला है वन शॉट वीडियो का, वो होगा टेंथ स्टैंडर्ड का ज्योमेट्री। जी हाँ दोस्तों, मैथ्स पार्ट टू टेंथ स्टैंडर्ड के लिए इसका हम चैप्टर नंबर टू जिसका नाम है पाइथागोरस थ्योरम, इस चैप्टर का वन शॉट रिवीजन वीडियो आपको कराने वाले हैं। तो आज के इसी वीडियो के अंदर एक कंटिन्यूस लेक्चर आपको दिखेगा अभी लगातार, लगभग एक घंटे का हो सकता है, उसके कम भी हो सकता है। तो ये वीडियो अगर आप देख लेते हो, ये रिवीजन वीडियो का, इसमें हम फास्ट तरीके से बताएंगे कि क्या-क्या टॉपिक्स है, जितने भी टॉपिक्स आपके एग्जाम में है रिड्यूस पोर्शन को छोड़ के, तो वो हम आपको कराने वाले हैं। वो टॉपिक के साथ हर एक टॉपिक का एक एक एग्जाम्पल भी आपको सॉल्व कराएंगे ताकि आपका हर एक टॉपिक अच्छे से रिवाइज हो जाए। और बाकी जो रेगुलर वीडियोस आप देखना चाहते हो तो हमारे प्लेलिस्ट में अवेलेबल है, टेंथ ज्योमेट्री का प्लेलिस्ट, टेंथ मैथ्स का, अलजेब्रा का, जो भी है साइंस का, सब चीज अवेलेबल है। प्लीज जाइए अच्छे से रेगुलर लेक्चर वीडियोस भी देख सकते हो जाके, और रिवीजन वीडियोस भी देख लोगे तो और अच्छी तरीके से आ जाएगा। और बोर्ड एग्जाम आ रहा है, पढ़ाई जारी रहनी चाहिए, ठीक है। शुरुआत कर लेते हैं। तो हम क्या करेंगे, टॉपिक बाय टॉपिक जाएंगे। तो सबसे पहले देखते हैं कि इस जो पाइथागोरस थ्योरम है इसमें सबसे पहला टॉपिक क्या है। देखो ज्यादा हम टाइम वेस्ट नहीं करेंगे, हम चाहते हैं कि कम समय में आपको ज्यादा नॉलेज दिया जाए, ठीक है। तो फटाफट से कट टू कट चलेंगे, जो जो टॉपिक है वो कराएंगे, उसके कुछ एग्जांपल्स आपको कराएंगे। तो समझ लो सबसे पहला हमारे लिए जो टॉपिक है जिसका नाम है दोस्तों पाइथागोरियन ट्रिपलेट, ठीक है ना। अब ये होता क्या है पाइथागोरियन ट्रिपलेट। अब पाइथागोरियन है मतलब बहुत गोरा है, ठीक है, पाइथागोरियन ट्रिपलेट यानी बहुत गोरा है वो, ऐसा जोक मार रहा था, चलो जाने दो कोई बात नहीं, बहुत खराब जोक मारता हूं मैं। <laughs> ठीक है, चलो पाइथागोरियन ट्रिपलेट क्या होता है। बेसिकली अगर आप कोई भी तीन नंबर को पकड़ लो, समझ लो कोई भी तीन नंबर हो सकते हैं। एग्जांपल के तौर पे मैं एक नंबर ले रहा हूं यहाँ पे जो कि बहुत ज्यादा सिंपल है, थ्री फोर फाइव, ठीक है ना। समझ लो एक नंबर ले रहा हूं मैं थ्री कॉमा फोर कॉमा फाइव, ये मैंने तीन नंबर ले लिया। अब यहां पे क्या होगा, ट्रिपलेट मतलब क्या होता है, तीन की जोड़ी, जैसे हम लोग पेयर बोलते हैं, पेयर, पेयर का मतलब होता है दो की जोड़ी, जोड़ी होना मतलब ठीक है ना, राहुल एंड रोहन, ये क्या है, दो भाई है। कौन है, राहुल और रोहन, मेरा भाई रोहन है, मैं राहुल हूं, हम दोनों भाई है, तो हम क्या है, जोड़ी है, पेयर हो गया। वैसे अगर तीन आ जाता है ना, बोलते हैं ना तिकड़ी, तिकड़ी का मतलब होता है ट्रिपलेट। अब ये पाइथागोरियन का इसमें क्या रोल है तो वो हम लोग डिस्कस करेंगे। ध्यान से देख लेना, पूरा कंसेप्चुअल नॉलेज आपको पता चलेगा और ऑलरेडी रेगुलर लेक्चर वीडियो में हमने पढ़ाया भी हुआ है। तो नॉर्मली करना क्या होता है, कैसे पता लगाओगे, क्वेश्चन कैसे पूछता है पाइथागोरियन ट्रिपलेट के ऊपर, तो कुछ आपको तीन नंबर दिए रहेंगे लाइन से, एक के बाद एक तीन नंबर दिया रहेगा और आपको पूछेगा पता लगाओ कि ये लोग हैं, आर दे पाइथागोरियन ट्रिपलेट और नॉट, ये लोग पाइथागोरियन ट्रिपलेट है या नहीं है, क्वेश्चन मार्क। इस प्रकार का आपको एग्जाम में इसके ऊपर क्वेश्चन पूछा जाएगा जो कि बहुत सिंपल होता है। कैसे सॉल्व करना है आपको, कभी भी कोई तीन नंबर दिख जाएंगे तो उसको पहले लाइन बाय लाइन लिख दो, ये थ्री, नीचे फोर और नीचे फाइव लिख दिया। अब क्या करना है, ये थ्री जो है सबसे पहले क्या करना है, ये थ्री मतलब हर एक नंबर का जो भी पाइथागोरियन ट्रिपलेट के लिए तीनों नंबर दिए, तीनों का स्क्वायर करके उसका वैल्यू लिखना है। तो थ्री का स्क्वायर हो जाएगा नाइन, फोर का स्क्वायर हो जाएगा सिक्सटीन एंड फाइव का स्क्वायर हो जाएगा ट्वेंटी फाइव।
फिर क्या करना है, जब आपने तीनों का स्क्वायर निकाल दिया, वो तीनों स्क्वायर का जो आंसर आया, जो वैल्यू आया, उसको कंपेयर करना है और किसी दो को प्लस करके देखना है कि तीसरा नंबर आ रहा है क्या। तो आप क्या करो, किसी भी दो नंबर को प्लस करो और देखो तीसरा नंबर आ रहा है कि नहीं आ रहा है। और यूजुअली अगर आप पहला दूसरा या फिर पहला तीसरा कोई भी दो नंबर को अगर प्लस करके तीसरा नंबर निकाल देते हो और वो इक्वल आ जाता है तो समझ जाना कि ये एक पाइथागोरियन ट्रिपलेट है। क्या है? पाइथागोरियन ट्रिपलेट है। जैसे कि एग्जांपल के तौर पे हम समझने की कोशिश करते हैं कि हमारा थ्री का स्क्वायर नाइन आ गया, फोर का स्क्वायर सिक्सटीन आ गया, फाइव का स्क्वायर ट्वेंटी फाइव आ गया। तो अगर हम यहाँ पे देखेंगे कि हमने अगर थ्री स्क्वायर को और ये फोर स्क्वायर को प्लस किया तो थ्री स्क्वायर कितना है नाइन और फोर स्क्वायर है सिक्सटीन, सॉरी सिक्सटीन, तो कितना आ जाएगा इसका वैल्यू? इसका वैल्यू आ जाएगा ट्वेंटी फाइव, जो कि किसके बराबर है? तीसरे के। फाइव स्क्वायर का वैल्यू डायरेक्टली पता है हमें ट्वेंटी फाइव है, यानी कि यहां पे भी ट्वेंटी फाइव आ रहा है, यहां पे भी ट्वेंटी फाइव आ रहा है, यानी कि अगर आप थ्री स्क्वायर को और फोर स्क्वायर को प्लस करते हो तो आपका आंसर आ रहा है फाइव स्क्वायर। और अगर ऐसा होता है कि आपका पहला नंबर और दूसरा नंबर का स्क्वायर प्लस किया तो तीसरा नंबर का स्क्वायर आ रहा है, यानी nine plus sixteen is equal to twenty five आ रहा है, इसका मतलब हमारा three comma four comma five ये क्या है? आर पाइथागोरियन ट्रिपलेट। ये क्या है? पाइथागोरियन ट्रिपलेट है, ऐसा आप लिख सकते हो। क्लियर है? कितना सिंपल है, इससे सिंपल कुछ हो सकता है? दो मार्क्स के लिए एग्जाम में अगर पूछेगा तो क्या आप सॉल्व कर सकते हो? बिल्कुल सॉल्व कर सकते हो, इससे इजी कुछ नहीं मिलेगा दोस्तों, ठीक है। और ये आते भी है पाइथागोरियन ट्रिपलेट, मतलब मेरे हिसाब से दोस्तों एटलीस्ट 4.5 स्टार रेटिंग दे रहा हूं मैं, four pi four point five star rating इसलिए दे रहा हूं क्योंकि इसके चांसेस 95% से ज्यादा है इस प्रकार के क्वेश्चंस आपको पूछा जाएगा, ठीक है। और कभी ऐसा कुछ क्वेश्चन आया जिसमें कोई भी नंबर को प्लस करके तीसरा नंबर नहीं आ रहा है, मतलब वो पाइथागोरियन ट्रिपलेट नहीं है। एक और एग्जांपल के तौर पे मैं आपको छोटा सा कराना चाहूंगा यहाँ पे, चलो ले लेता हूं, हमारी मर्जी, ठीक है, ले लेंगे। हम्म, अ, चलो एक और करा देता हूं सो that आपको क्लियर हो जाएगा, ठीक है ना। और जैसे कि दोस्तों जो भी मैं लिखा रहा हूं, अगर आपको लगता है कि आपको ये लिख के लेना है या फिर स्क्रीनशॉट लेना है तो आप ले सकते हो, ठीक है। मैं थोड़ा साइड हट जाया करूंगा हमेशा, आप स्क्रीनशॉट ले लेना या फिर जब भी आपको मन करे आप वीडियो को पॉज करके वहां पे अपने नोटबुक में देखो, नोटबुक लेके बैठना दोस्तों, पेन और नोटबुक लेके बैठना, टेक्स्ट बुक भी साथ में लेके बैठोगे तो और अच्छी बात है, आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है। समझ लो एक मैं ले रहा हूँ टू कॉमा फोर कॉमा सिक्स, ठीक है, तीन नंबर ले लिया मैंने। अब मैं, मुझे क्वेश्चन पूछा एग्जाम में ये दिया हुआ है और मुझे क्वेश्चन पूछा है कि पता लगाओ कि ये पाइथागोरियन ट्रिपलेट है कि नहीं है। तो मैं क्या करूंगा, पहला रूल मेरा तीनों नंबर को एक के नीचे एक लिख दिया, लाइन बाय लाइन, इसका स्क्वायर करूंगा तो टू का स्क्वायर फोर होता है, फोर का स्क्वायर होता है सिक्सटीन और सिक्स का स्क्वायर होता है थर्टी सिक्स। अब मैं कोई भी तीनों नंबर में से दो नंबर को लूंगा कि प्लस करके तीसरा नंबर आ रहा है, तो आप फोर और सिक्सटीन को प्लस करो, यानी कि आप फोर प्लस सिक्सटीन करोगे तो ये बीस हो रहा है, ठीक है। और जो लास्ट नंबर है वो कितना है, थर्टी सिक्स है, तो ट्वेंटी जो है थर्टी सिक्स के बराबर नहीं है, यानी twenty not equal to thirty six, यानी कि हम लोग क्या बोल सकते हैं कि जो हमारा टू स्क्वायर है प्लस फोर स्क्वायर है is not equal to six square. मतलब मेरा टू स्क्वायर जो था और फोर स्क्वायर जो था वो सिक्स स्क्वायर के बराबर नहीं है, पहला और दूसरा नंबर का स्क्वायर तीसरे नंबर के स्क्वायर के बराबर नहीं है, not equal आ रहा है। तो हम लोग क्या बोलेंगे कि ये जो है two comma four comma six जो है are not पाइथागोरियन ट्रिपलेट, ये पाइथागोरियन ट्रिपलेट नहीं है, हम ऐसा इसको बोल सकते हैं। क्लियर है, है कि नहीं सिंपल दोस्तों? तो ट्रस्ट मी, अगर आपका ये एग्जाम में क्वेश्चन इस प्रकार पूछेगा, बड़े-बड़े क्वेश्चन भी पूछते हैं तो बस आपको स्क्वायर करना है और कुछ नहीं। ये तो मैंने छोटे-छोटे एग्जाम्पल कराए, लेकिन बड़े-बड़े पूरा एग्जाम्पल हमने पूरा जो हमारा इस चैप्टर का रेगुलर वीडियोस में पूरा कवर करा के रखा है, ठीक है। और प्रैक्टिस सेट जो इसके ऊपर बेस है वो भी पूरा सॉल्व करा हुआ है, तो आप रेगुलर लेक्चर वीडियोस भी जाके देख लेना, ठीक है। ओके, अब इसको मैं रफ कर रहा हूं क्योंकि अब हम जाएंगे हमारे टॉपिक नंबर टू। पहला टॉपिक पाइथागोरियन ट्रिपलेट, उम्मीद करता हूं पूरा क्लियर हो गया होगा। चलते हैं टॉपिक नंबर टू की तरफ एंड देखते हैं कि वो टॉपिक नंबर टू में हमें क्या पढ़ना है, कौन सा टॉपिक है, किस प्रकार के एग्जाम्पल पूछे जा सकते हैं आपके एग्जामों में। ओके, चलिए, मजा आ रहा है, चलिए शुरुआत कर लेंगे। तो सेकंड टॉपिक का नाम क्या है, यहां पे मैं हेडिंग डालना चाहूंगा। सेकंड, अ, जो टॉपिक है हमारा उसका नाम है दोस्तों प्रॉपर्टीज। अब ये प्रॉपर्टीज बहुत सारे हैं, ये हमारा सेकंड टॉपिक है, ठीक है। हमें प्रॉपर्टीज पढ़ना है, तो कौन कौन सी प्रॉपर्टीज है, कौन कौन सी प्रॉपर्टीज है इसमें। सबसे पहला ए नंबर पे प्रॉपर्टी, जो पहला प्रॉपर्टी है वो है दोस्तों thirty sixty degree ninety degree triangle, ठीक है। अब आप बोलोगे कि सर ये क्या है, ये तो कहीं सुना हुआ लग रहा है। सुना हुआ डेफिनेटली लग रहा है, अगर आप हमारे रेगुलर लेक्चर वीडियोस देखते हो तो आपको जरूर से ये सुना हुआ लग रहा रहेगा। तो इसमें होता क्या है, एक ट्रायंगल रहेगा, मैं डायग्राम भी ड्रॉ करने की कोशिश करता हूँ, चलो मार्कर थोड़ा चेंज करता हूँ, आपको थोड़ा अच्छा लगेगा, ठीक है। समझ लो एक डायग्राम यहाँ पे दिया हुआ है इस प्रकार से, ठीक है। ये आपका एक ट्रायंगल है, ठीक है, दिख रहा है ये ट्रायंगल जैसा दिख रहा है आपको। ये आपका एंगल कितना होगा, 90 डिग्री होगा। कोई एक एंगल यहाँ पे 30 बना दो, कोई दूसरा एंगल जो है 60 बना दो। समझ लो ये वाला एंगल जो है मैंने बना दिया 60 डिग्री और ये वाला एंगल जो मैंने बना दिया वो 30 डिग्री का बना दिया। नाम दे दो जो भी आपको देना है, ए बी सी, ठीक है। नाम क्या दे दिया आपने, ए बी सी दे दिया। अब इसमें क्या प्रॉपर्टी है, ये, ये हम क्यों पढ़ रहे हैं, तो इसका कुछ रूल है, बेसिक रूल है। ये प्रॉपर्टी ध्यान में रखना है आपको कि समझ लो यहां पे दो फॉर्मूला आपको याद रखना है। एक होता है आपका, यहां पे मैं मार्कर ले लेता हूं ब्लैक, एक होता है आपका साइड अपोजिट टू 30 डिग्री, ठीक है, और दूसरा होता है आपका साइड अपोजिट टू 60 डिग्री। ये दो का ही वैल्यू निकलता है, पर इसके लिए फॉर्मूला बनते हैं। वो फॉर्मूला क्या है, पहले वो फॉर्मूला को बाय हार्ट कर लेना। कभी भी ऐसा ट्रायंगल आपको दिखे और जिसमें 30 60 डिग्री 90 डिग्री बने, देखो ये 90 डिग्री है, ये 60 है, ये 30 है, मतलब ये कौन सा ट्रायंगल है, 30 60 90, मतलब देख के ही आपको समझ में आ जाएगा। अगर ट्रायंगल आपको एग्जाम में दिखेगा, कुछ बोला नहीं रहेगा, ये 30 60 90 दिया नहीं रहेगा कहीं पे भी, ठीक है, बस ये ट्रायंगल दिया रहेगा। तो ट्रायंगल देख के क्या आप समझ पाओगे कि ये 30 60 डिग्री 90 डिग्री का है और इसमें 30 60 90 का प्रॉपर्टी लगेगा? बिल्कुल लगेगा। तो साइड अपोजिट टू 30 डिग्री, मतलब जो 30 डिग्री का एंगल है उसके अपोजिट में जो साइड है, कौन सा साइड है अपोजिट में, फिफ्थ, बीसी, तो ये बीसी का वैल्यू निकालेगा। तो साइड अपोजिट टू 30 डिग्री यानी बीसी का जो वैल्यू यहां से निकलेगा वो क्या निकलेगा दोस्तों, वो निकलेगा हाफ ऑफ हाइपोटेनियस। वो क्या निकलेगा दोस्तों, हाफ ऑफ हाइपोटेनियस, यानी कि इसका एक फॉर्मूला बन जाएगा हाफ ऑफ हाइपोटेनियस। तो हाइपोटेनियस क्या होता है, This is the hypotenuse, side opposite to 90 degree जो है हाइपोटेनस होता है ना, पता है ना आपको हाइपोटेनस में, ये तो पता होगा, ये एक साइड है, ये दूसरा साइड है और ये वाला साइड हाइपोटेनस बोलते हैं, ये तो पता होगा आपको, पढ़ा होगा। तो साइड अपोजिट टू 30 डिग्री होता है, जो भी आएगा, जो भी वैल्यू हो सकता है। अगर ट्रायंगल का नाम पी क्यू आर होता तो यहाँ पे क्यू आर आता, समझ में आ रहा है? हम लोग एक एग्जांपल भी सॉल्व करवाएंगे तो आपको समझ में आ जाएगा। बस आपको चीजें याद रखना है कि साइड अपोजिट टू 30 डिग्री जो होता है वो हाफ ऑफ हाइपोटेनियस होता है, हाफ ऑफ हाइपोटेनियस, ठीक है। ये बीसी में मिटा देता हूं, इज इक्वल टू क्या होता है, हाफ ऑफ हाइपोटेनियस, ये आपको याद रखना है। साइड अपोजिट टू 60 डिग्री क्या होता है, 60 डिग्री, उसके अपोजिट में साइड क्या है, ए बी, ठीक है ना। यहाँ पे चलो ए बी आएगा तो इज इक्वल टू क्या रहता है, वो वन बाई रूट टू होता है हाइपोटेनियस का, सॉरी वो आपका होता है रूट थ्री बाई टू, ठीक है, वो क्या होता है root three by two into hypotenuse. अब मैं इसके ऊपर ही एक एग्जांपल सॉल्व कराऊंगा तो आपको क्लियर हो जाएगा। ये पूरा का पूरा हमने जो रेगुलर वीडियो है उसमें भी अपलोड किया हुआ है। तो आपको दो फॉर्मूला याद रखना है। एक फॉर्मूला होता है side opposite to 30 degree, तो 30 डिग्री के अपोजिट में जो भी साइड है उसका वैल्यू कैसे निकालोगे, हाफ को हाइपोटेनस से मल्टीप्लाई करके। फिर साइड अपोजिट टू 60 डिग्री उसको, उसका वैल्यू कैसे निकालोगे, दिमाग में चलना चाहिए, देखो मेरी आंखें बंद है, दिमाग में चलना चाहिए, वो कैसे निकालोगे, side opposite to 60 degree root three by two कर लो हाइपोटेनस से मल्टीप्लाई करके, तो उसका जो वैल्यू है वो आपका आ जाएगा। अब इसी के बेस पे एक छोटा सा एग्जाम्पल है वो मैं कराना चाहूंगा, देखते हैं आपको ये चीज समझ में आएगा कितना अच्छी तरीके से, ठीक है। तो ध्यान से देख लेना दोस्तों, ये एग्जाम्पल जो है बहुत ही बेहतरीन एग्जाम्पल है, मुझे ऐसा लगता है, ये मैं आपको कराने जा रहा हूं, ठीक है, करें ओके। अब क्या करूं, ये हमारा एक ट्रायंगल है, समझ लो एबीसी, ठीक है ना, ये एबीसी हमारा ट्रायंगल है। अब ये एबीसी ट्रायंगल में यहाँ पे बी का जो वैल्यू है 90 डिग्री दिया है, सी का वैल्यू जो है वो यहाँ पे आपको 60 डिग्री दिया है, ए का वैल्यू 30 डिग्री दिया है। और यहाँ पे क्वेश्चन ये पूछा है एसी का जो वैल्यू है, ये एसी का जो वैल्यू है इन्होंने दे के रखा है 14, 14 सेंटीमीटर ये इन्होंने दे के रखा है। हमें क्वेश्चन पूछा है फाइंड करो ए बी एंड बी सी। यहाँ पे क्या बोला है उनको, उन्होंने हमें कि ए बी और ये बी सी का वैल्यू फाइंड करो। यहाँ पे मैं लिख देता हूं find A B and B C. इस प्रकार के क्वेश्चन आएंगे, इसको थोड़ी देर के लिए भूल जाओ, ये तो हमारा फॉर्मूला है, इसको थोड़ी देर के लिए साइड में रखो, भूल जाओ इसको। लेकिन इसी के हेल्प से अभी देखो सॉल्व करेंगे हम लोग। ये आपका क्वेश्चन है, ये आपको डायग्राम दिया रहेगा, ये भी भूल जाओ, 30 60 90 नहीं दिख रहा है आपको, लेकिन ये डायग्राम दिख रहा है और क्वेश्चन में बोला है फाइंड करो ए बी एंड बी सी। कैसे निकालोगे, बोलोगे सर क्या करना है इसमें, कुछ समझ में नहीं आ रहा क्या करना है, लेकिन यार सीधा सीधा दिख रहा है, ये 30 दिया, ये 60 दिया, ये 90 है, तो एक चीज हमें पता चल जाएगा एग्जाम में कि अगर ऐसा ट्रायंगल दिखता है जिसमें 30 60 90 डिग्री दिया हुआ है तो समझ जाएंगे कि 30 60 90 का प्रॉपर्टी लगेगा। तो क्या होता है 30 60 90 डिग्री का प्रॉपर्टी कि साइड अपोजिट टू 30 डिग्री। तो साइड अपोजिट टू 30 डिग्री क्या है यहाँ पे, बीसी। तो बीसी का वैल्यू यहां से निकाल सकते हैं हम लोग। साइड अपोजिट टू 30 डिग्री का होता है ये क्या है, बीसी है ना, तो बीसी का फॉर्मूला क्या था, साइड अपोजिट टू 30 डिग्री का फॉर्मूला क्या था, हाफ मल्टीप्लाई बाय हाइपोटेनियस। तो हाइपोटेनियस क्या है यहाँ पे, यहाँ पे हाइपोटेनियस एसी है, तो BC will be equal to half of AC, यहाँ पे एक बन जाएगा, ठीक है। अब ये तो हो गया साइड अपोजिट, लिख दो यहाँ पे साइड अपोजिट टू 30 डिग्री वाली बात लिखना पड़ेगा आपको, साइड अपोजिट टू 30 डिग्री वाली बात हो गई यहाँ पे।
लेकिन एक साइड अपोजिट टू 60 डिग्री वाला भी होता है इसमें, तो साइड अपोजिट टू 60 डिग्री मतलब ये वाला पार्ट, ये एबी का पार्ट। तो यहाँ पे आप लिखो, क्या लिखोगे कि साइड अपोजिट टू 60 डिग्री वाला जो पार्ट रहेगा उसमें क्या आएगा, 60 डिग्री के अपोजिट क्या है, एबी है, यानी कि एबी का वैल्यू यहाँ से निकाल सकते हो। तो फॉर्मूला क्या है, root three by two into hypotenuse, root three by two multiply by hypotenuse. तो हाइपोटेनियस इसमें क्या है, ये पूरे ट्रायंगल में हाइपोटेनियस क्या है, एसी है। अब जो वैल्यू पता है वो डाल दो, आपका आंसर आ जाएगा। तो यहाँ से बीसी का वैल्यू मिलेगा, तो BC will be equal to half multiply by AC का वैल्यू क्या है यहाँ पे 14 है, तो लिख दो, तो half multiply by 14 is equal to 7, तो आपका बीसी का वैल्यू कितना आ गया 7 सेंटीमीटर। जो भी रहेगा वो उसमें यूनिट लिख देना। यहाँ पे एबी का वैल्यू कैसे निकलेगा कि AB is equal to root three by two, root three by two multiply by AC, AC कितना है 14 है, दिया हुआ है 14, तो टू सेवन जा फोर्टीन कट हो गया, क्या बचेगा 7 और ये रूट थ्री, तो एबी का वैल्यू आ जाएगा सेवन रूट थ्री। कितना सिंपल है, सेंटीमीटर। क्लियर है, कितना सिंपल है, आप देख सकते हो यहाँ पे। तो आपको खुद ब खुद आइडिया लग रहा होगा कि बहुत ज्यादा सिंपल टाइप के एग्जांपल होते हैं। बस आपको क्या पता होना चाहिए, बस आपको उसका फॉर्मूला पता होना चाहिए कि side opposite to 30 degree जो होता है दोस्तों वो होता है आपका वन बाई टू हाइपोटेनियस, और साइड अपोजिट टू 60 डिग्री जो होता है दोस्तों वो होता है आपका रूट थ्री बाई टू का हाइपोटेनियस। ठीक है, सिंपल है। तो फटाफट से इसको चलो नोट डाउन कर लो, फटाफट से नोट डाउन कर लो, क्योंकि अभी मैं इसको मिटाऊंगा और अगले टॉपिक के ऊपर जाऊंगा। ठीक है, चलो समझ में आ गया, बहुत सिंपल है। तो इसी को बोलते हैं हम लोग 30 60 डिग्री 90 डिग्री ट्रायंगल का प्रॉपर्टी। समझ में आ गया, इसी प्रकार के बहुत सारे क्वेश्चंस आपको देखने मिलेंगे। ठीक है, समझ में आया। अगले टॉपिक पे चले तो जो अगला प्रॉपर्टी है, प्रॉपर्टीज पढ़ रहे हैं ना अभी हम लोग, तो पहला प्रॉपर्टी पढ़ लिया 30 60 90 डिग्री ट्रायंगल का प्रॉपर्टी। अब एक और ऐसे ही प्रॉपर्टी है, इसको चलो आप स्क्रीनशॉट ले लो, ले लिया होगा अगर, अच्छी बात है, तो मैं मिटाने जा रहा हूं इसको। ठीक है, property number B, second property देखते हैं क्या प्रॉपर्टी है। देखो यही सब है इस चैप्टर के अंदर, ऑलरेडी पूरा रेगुलर लेक्चर वीडियो में पढ़ाया है, जाके एक बार वो भी देख लेना, समझ में आएगा बहुत बेहतरीन तरीके से। ये तो रिवीजन वीडियो है ना, तो आप समझते हैं दोस्तों रिवीजन वीडियो का मतलब क्या होता है, फटाफट से जाना और आपको रिवाइज करवाना। लेकिन एक्चुअल में रेगुलर वीडियो जो हम डाले हुए हैं उसको देखना आपको बहुत ज्यादा जरूरी है, क्योंकि वो अगर देखोगे तभी तो आपको कंसेप्चुअल नॉलेज और बेस समझ में आएगा। वैसे हम लोग यहाँ पे भी पूरा कंसेप्चुअल नॉलेज के साथ पढ़ा रहे हैं, रिविजन भी करवा रहे हैं, लेकिन ज्यादा डिटेल में जाके पढ़ा रहे हैं, कोई नहीं पढ़ाएगा ऐसा अच्छे से। ठीक है, तो प्रॉपर्टी नंबर बी, तो ये जो ट्रायंगल है ये है 45 डिग्री, 45 डिग्री, 90 डिग्री ट्रायंगल। ठीक है, अब इसकी कुछ प्रॉपर्टीज होंगे, इसको भी हम समझने की कोशिश करते हैं। तो 45 45 90 इसको बोलते हैं। तो इसमें भी क्या होगा, एक ट्रायंगल बनेगा, तो ट्रायंगल का डायग्राम बनाना जरूरी है। तो चलो डायग्राम बना लेते हैं। सबसे पहले किस प्रकार का डायग्राम है, नॉर्मली अगर कभी भी आपको इस प्रकार का डायग्राम दिखे, बहुत सिंपल है, इस प्रकार का डायग्राम दिखना, यानी कि ये आपका 90 डिग्री बन रहा है ऑब्वियसली, ये आपका बनेगा 45 डिग्री, ठीक है, और ये भी आपका बनेगा 45 डिग्री। तो ये बन गया 45 45 90, इसका नाम मैं रख देता हूं ए, इसका नाम मैं रख देता हूं बी, इसका नाम मैं सी। तो ये ट्रायंगल देख के ही आप जब देख रहे हो, ये ट्रायंगल देख के ही आपको समझ में आ रहा है कि this is the 45 45 degree 90 degree. अब इसमें फॉर्मूला कैसे कैलकुलेट करेंगे, तो इसमें क्या होता है, इसमें होता है साइड अपोजिट to 45 degree, और दोनों ही 45 डिग्री है तो एक ही होगा इसमें फॉर्मूला। तो साइड अपोजिट टू 45 डिग्री होता है, तो साइड अपोजिट टू 45 डिग्री, ये भी 45 है तो इसके अपोजिट में साइड जो होगा वो ए बी होगा, ठीक है। ये भी 45 है तो इसके अपोजिट में जो साइड होगा वो कौन होगा, बीसी होगा, ठीक है। और ये दोनों का जो वैल्यू निकलेगा वो निकलेगा दोस्तों one by root two of the hypotenuse, one by root two of the hypotenuse. लिख दो यहां पे one by root two multiply by hypotenuse, और यही फॉर्मूला है, आपको याद रख लेना है, नोट डाउन कर लेना है। इसी के बेस पे हम एक एग्जांपल जो है सॉल्व करेंगे, बहुत बेहतरीन तरीके से एग्जांपल है, उसको हम लोग सॉल्व करेंगे। चलिए एक एग्जांपल सॉल्व करके दिखाता हूं। ये फॉर्मूला याद रहेगा कि कभी भी आपको एग्जाम में एक ट्रायंगल दिख रहा है जिसमें 45 45 दो एंगल है और एक 90 डिग्री, आंखें बंद करके क्यों बोल रहा हूं, क्योंकि आपको इमेजिन करवा रहा हूं दोस्तों, आप ऐसे ही आंख बंद करके ध्यान में लगाना, क्योंकि मैथ में भी कुछ चीज मेमोराइज करने की जरूरत है, फॉर्मूलेज वगैरह तो मेमोराइज करना पड़ता है ना, याद करना पड़ता है। तो दिमाग में रखो कि अगर मुझे कुछ भी साइड पूछा है जो 45 डिग्री के अपोजिट वाला, यानी साइड अपोजिट टू 45 डिग्री है, तो मेरे दिमाग में तुरंत चलना चाहिए उसका वैल्यू निकलेगा वन बाय रूट टू को उसके हाइपोटेनस से मल्टीप्लाई करके, ठीक है। समझ में आ गया। अब, अब एक एग्जांपल ले रहा हूं बहुत बेहतरीन। तो समझ लो एक ट्रायंगल है इसी प्रकार का, ठीक है, इसी प्रकार का एक ट्रायंगल है। अब ये ट्रायंगल में आपको क्या दिया हुआ है, यहां पे आपको हाइपोटेनियस का जो है वैल्यू दिया हुआ है, यहाँ पे जो हाइपोटेनियस है उस चीज का वैल्यू दिया हुआ है। तो समझ लो हाइपोटेनियस जो है वो 12 सेंटीमीटर दिया हुआ है। तो आपको बोला है फाइंड करो, ये ट्रायंगल में आपको बोला है फाइंड करो A B and B C, A B and B C find करने बोल दिया, कर लेंगे, बहुत ईजी है। कैसे करेंगे देखो ध्यान से कि हमारा ए बी जो है या फिर बी सी जो है, ए बी लो या फिर बी सी लो, ये दोनों एक ही होंगे। क्यों? क्योंकि ये दोनों के दोनों साइड अपोजिट टू 45 डिग्री है। ये दोनों के दोनों जो है ये क्या है, साइड अपोजिट टू 45 डिग्री है। और हमको पता है कि जब भी कोई साइड अपोजिट टू 45 डिग्री आता है तो उसका वैल्यू जो होता है वो होता है one by root two multiply by hypotenuse. यहां पे हाइपोटेनियस कौन है? यहां पे हाइपोटेनियस एसी है। कैसे पहचानते हैं हाइपोटेनियस को? 90 के अपोजिट वाला साइड हमेशा हाइपोटेनियस होता है। तो ये 90 के अपोजिट वाला साइड मतलब एसी आपका क्या है, हाइपोटेनियस है। तो इसमें एसी का वैल्यू डाल दो, आपका आंसर आ गया one by root two multiply by AC कितना है, ट्वेल्व है, ठीक है। काट सकते हैं क्या? बिल्कुल काट सकते हैं। A B is equal to B C is equal to twelve upon root two. इसका आंसर कैसे निकालोगे? ऐसा कुछ जहां पे फंस गए ना तो क्या करना पता है, क्या करना, मल्टीप्लाई करना, ऊपर भी रूट टू नीचे भी रूट टू, जो नीचे वाला रहता है उसी को सेम सेम मल्टीप्लाई कर देना। तो क्या आएगा देखो, twelve multiply by root two ऊपर आ जाएगा ट्वेल्व रूट टू, नीचे आ जाएगा root two multiply by root two is two, root root cancel हो गया, तो root two multiply by root two is two, तो नीचे आ गया टू, फिर टू वन जा टू, टू सिक्स जा ट्वेल्व, यानी कि आपका फाइनल आंसर आ रहा है six root two. This is your final answer. Centimetre में जो भी रहेगा वैल्यू डाल देना, तो सिक्स रूट टू आपका आंसर आ गया। यानी कि जो आपको पूछा था ए बी और बी सी का वैल्यू निकाल के दिखाओ, ये आपने निकाल दिया सिक्स रूट टू, दोनों का सेम ही आएगा क्योंकि side opposite to forty five degree दोनों के लिए सेम होता है। क्लियर है? बहुत ही ईजी तरीके से है दोस्तों ये पूरा का पूरा जो ये चैप्टर है बहुत ईजी है। तो समझ में आ गया होगा दोस्तों हमारा दूसरा प्रॉपर्टी जिसका नाम है पैंतालीस पैंतालीस नब्बे, फोर्टी फाइव फोर्टी फाइव नाइनटी। बहुत बेहतरीन तरीके से हमने इसको समझा दिया है।
क्लियर है? क्लियर है दोस्तों? अब चले नेक्स्ट टॉपिक की तरफ। ये हो गया हमारा टॉपिक नंबर टू, यानी प्रॉपर्टी जो हमने पढ़ा वो हमने कंप्लीट कर दिया। क्लियर है, समझ में आ गया? इसी के बेस पे बहुत सारे एग्जाम्पल्स हमने सॉल्व करवाए हैं, प्रैक्टिस सेट में भी करवाए हैं, तो वो हमारे रेगुलर लेक्चर वीडियोस में बने हैं इस चैप्टर के, वो भी जाके देख लेना, ठीक है। अब आगे बढ़ेंगे, हम जा रहे हैं हमारे नेक्स्ट टॉपिक की तरफ। कौन सा टॉपिक है? टॉपिक नंबर थ्री क्या है वो, वो देखेंगे। इसको मैं पहले रफ करना चाहूंगा क्योंकि आगे का टॉपिक हम इस प्रकार करवाएंगे। रफ कर दो, आप स्क्रीनशॉट लेना चाहोगे तो ले सकते हो, ठीक है। चलिए हो गया, आगे बढ़ते हैं, ठीक है। अब देखते हैं तीसरा टॉपिक जो है। देखो ये चैप्टर में ना कुछ पार्ट रिड्यूस भी है, तो वो भी मैं बता दूंगा कि कौन सा पार्ट रिड्यूस है और आपको कौन सा नहीं करना है, टेंशन मत लेना, हर चीज मैं बता दूंगा, ठीक है। लेकिन अब जा रहे हैं हम लोग हमारे टॉपिक नंबर थ्री, ठीक है। चलिए लिख देता हूं हेडिंग में तीसरा टॉपिक क्या है, क्या है तीसरा टॉपिक। तो थर्ड टॉपिक जो है दोस्तों वो है similarity and right angle triangle, ठीक है। थर्ड टॉपिक जो है similarity and right angle triangle. अब इसमें करना क्या है और इसमें क्या चीज याद रखना आपको, देखो ध्यान से समझ लेना। अगर आप ये चीज समझ पा रहे हो तो बहुत इजी हो जाएगा ये चैप्टर आपके लिए, ठीक है ना। देखो कभी इस प्रकार का अगर आपको डायग्राम दिया होता है, समझ लो मैं आपको बनाने की कोशिश कर रहा हूं, यहां पे इस प्रकार से अगर आपको कोई डायग्राम दिया हुआ है, let suppose इसका नाम मैं रखना चाहूंगा दोस्तों A B C and D, ठीक है, ए बी सी डी, जिसमें आपको पता है दिख रहा होगा कि ये जो होगा 90 डिग्री होगा, मतलब परपेंडिकुलर होगा, ठीक है। तो अगर कभी भी आपको इस प्रकार दिखता है जिसमें ये बोला हुआ है कि ये एक ट्रायंगल है जिसका नाम है ए बी सी, और इसमें आपका जो एंगल ए बी सी दिख रहा है ये भी आपका क्या है 90 डिग्री है, क्योंकि दिख भी रहा है ये। तो आप पे यहाँ पे एंगल जो है angle A B C will be equal to 90 degree, यहाँ पे आपको दिया हुआ है एंगल ए बी सी 90 डिग्री दिया हुआ है एक ट्रायंगल में। और एक और चीज यहाँ पे बोला है कि इसमें जो सेगमेंट बी डी दिख रहा है, बी डी, ठीक है ना, बी डी नहीं बी डी, तो इसमें जो बी डी दिख रहा है, ये जो सेगमेंट है बी डी नाम का, ये क्या है परपेंडिकुलर है। किससे परपेंडिकुलर अगर आप देखोगे तो B D perpendicular to A C, perpendicular 90 degree बन रहा है यहाँ पे, तो ए डी से क्या है वो सेगमेंट बी डी ए डी से परपेंडिकुलर है, परपेंडिकुलर है। तो अगर ऐसा होता है, कभी भी आपको इस प्रकार का डायग्राम दिख रहा है जिसमें आपका पूरा 90 डिग्री का एक बड़ा ट्रायंगल है और उसी के अंदर से एक लाइन गया है जो कि अगेन परपेंडिकुलर बना रहा है, तो इसमें एक फॉर्मूला बनता है और वो फॉर्मूला यानी एक प्रॉपर्टी बनता है, वो प्रॉपर्टी का नाम ये है कि इसमें जो ट्रायंगल रहेगा हमारा, कौन सा ट्रायंगल, यहां पे आप देखोगे तो ये पूरा ट्रायंगल में भी ये दो अलग अलग ट्रायंगल बन गए। इस लाइन की वजह से, ये सेगमेंट बीडी परपेंडिकुलर होने की वजह से ये पूरे ट्रायंगल को ये दो ट्रायंगल में बांट दिया गया है। तो यानी कि ये दोनों ट्रायंगल आपस में क्या हो जाएंगे, सिमिलर हो जाएंगे। यानी कि ए डी बी जो है यहाँ पे एक ट्रायंगल ए डी बी बनता हुआ नजर आ रहा है। दूसरा ट्रायंगल जो है यहाँ पे अगर आप देखोगे तो यहाँ पे दूसरा ट्रायंगल बी डी सी बनता हुआ नजर आ रहा है, ठीक है।
और एक पूरा का पूरा ट्रायंगल तो है जिसका नाम है बड़ा वाला ट्रायंगल एबीसी, ठीक है। तीन ट्रायंगल है यहाँ पे। यहाँ पे अगर आपको कोई पूछेगा कि बताओ इसमें कितने ट्रायंगल है, तो आपको बोलोगे कितने ट्रायंगल दिख रहे हैं, दो ट्रायंगल दिख रहे हैं, लेकिन मैं बोलूँगा तीन ट्रायंगल है। कैसे? एक तो ये ट्रायंगल, एक तो ये ट्रायंगल और एक पूरा भी ट्रायंगल भी है ना। तो एक पहला वाला ट्रायंगल एबीडी, एडीबी बोलो, एबीडी बोलो, जो भी बात है। दूसरा वाला ये वाला बीडीसी लिख दिया, और तीसरा वाला पूरा का पूरा एबीसी। समझ में आ रहा है? अब ये तीनों के तीनों क्या हो जाएंगे, सिमिलर हो जाएंगे एक दूसरे से। क्यों सिमिलर हो गए? जैसे मैंने बोला कि अगर ये 90 डिग्री है और ये परपेंडिकुलर आ रहा है, इसका मतलब ये वाला ट्रायंगल और ये वाला ट्रायंगल और ये पूरा बड़ा वाला ट्रायंगल, ये दोनों के दोनों, तीनों के तीनों आपस में क्या हो जाएंगे दोस्तों, सिमिलर हो जाएंगे। क्लियर है? तो ये चीज बहुत अच्छी तरीके से आपको ध्यान में रखना है। क्या बन गया ये, एक फॉर्मूला बन गया, एक ये याद रखने वाली प्रॉपर्टी बन गई कि whenever if a triangle is given जिसमें से ये परपेंडिकुलर होगा, ये 90 डिग्री होगा, तो आपके तीनों के तीनों क्या हो जाएंगे, सिमिलर हो जाएंगे। और इस प्रॉपर्टी को बोलते हैं दोस्तों ट्रांजिटिविटी, ठीक है। क्या बोलते हैं दोस्तों इस प्रॉपर्टी को हम लोग क्या बोलते हैं, ट्रांजिटिविटी। इसको याद रखना है, इसको आप स्क्रीनशॉट ले लो क्योंकि इसके ऊपर बहुत सारे क्वेश्चंस जो है वो फ्रेम भी होते हैं। क्लियर है, याद रहेगा ये चीज। अब एक ऐसा टॉपिक पढ़ाने जा रहा हूं, इसके बाद का चौथा टॉपिक जो आ रहा है, इसके बाद का एक ऐसा टॉपिक है जो हंड्रेड टक्का इसके ऊपर एक एग्जांपल एग्जाम में जरूर पूछेगा आपके ज्योमेट्री के पेपर के अंदर, ठीक है। तो अभी मैं इसको रफ कर रहा हूं, आप लोग स्क्रीनशॉट ले लो। अभी मैं फोर्थ एग्जाम्पल कराने जा रहा हूं, फोर्थ टाइप का टॉपिक देखते हैं, ठीक है। इसको मिटा देता हूं तब तक, देखते हैं कुछ किस प्रकार का है, ठीक है। ये हो गया हमारा बोर्ड क्लीन। अब मैं जा रहा हूं दोस्तों हमारे चौथे टॉपिक के ऊपर, देखते हैं फोर्थ टॉपिक हमारा क्या है। ध्यान से देख लेना। तो ये फोर्थ टॉपिक का जो नाम है दोस्तों, इसको बोलते हैं हम लोग ज्योमेट्रिक मीन थियरम। क्या बोलते हैं इसको? ज्योमेट्रिक मीन थियरम। ये थियरम में है क्या, क्या याद रखना है, और ये थियरम के ऊपर एक जो एग्जांपल एग्जाम में पूछ सकता है, चांसेस जो है, और किस टाइप के एग्जांपल पूछते हैं उसका मैं एक सॉल्व करवाऊंगा आपको लिए। सबसे पहले यहाँ पे एक डायग्राम आपको समझना पड़ेगा। लेट सपोज कि यहाँ पे इस प्रकार से एक डायग्राम दिया हुआ है, ठीक है, और थोड़ा सा मैं बड़ा बनाता हूँ, चलो इसको मिटा देता हूँ, थोड़ा और बड़ा डायग्राम बनाता हूँ ताकि और थोड़ा क्लियरली आपको समझ में आ जाए, ठीक है। ठीक है, देखो ध्यान से समझ लो कि हमारा एक डायग्राम है यहाँ पे, ये आपको डायग्राम दिख रहा होगा, उम्मीद करता हूँ ये डायग्राम है, और इसमें कुछ नेमिंग हम लोग कर देते हैं। लेट सपोज मैं नाम रख देता हूँ इसका P, इसका Q और इसका R। और ये पी क्यू आर में अगेन यहाँ पे क्या हो रहा है कि यहाँ से आपका एक लाइन स्ट्रेट यहाँ पे जा रहा है, जो कि क्या होगा, परपेंडिकुलर होगा इससे, और उसका नाम, ये जो पॉइंट का जो नाम है वो मैं रख देता हूँ एस। ये पॉइंट का नाम मैं क्या रख देता हूँ, एस। तो ये क्या कहलाएगा, ये हमारा रहेगा एक राइट एंगल ट्रायंगल, मतलब एक ट्रायंगल है, ठीक है ना। देखो ध्यान से, इन ट्रायंगल पी क्यू आर, ये पूरा जो ट्रायंगल पी क्यू आर है, इसमें जो पी क्यू आर है, ये जो एंगल होगा क्यू, ये क्या होगा, 90 डिग्री होगा, यानी एंगल क्यू इज 90 डिग्री, ठीक है, एंगल Q 90 degree है और इसमें जो आपका ये QS नजर आ रहा है आपको, QS जो नजर आ रहा है वो PS से क्या है, परपेंडिकुलर है, यानी QS is perpendicular to किससे परपेंडिकुलर है, PR से। अगर आप देखोगे ये जो QS है ये PR से परपेंडिकुलर है, तो अगर ऐसा होता है तो इसमें ज्योमेट्रिक मीन थ्योरम अप्लाई होता है। कैसे अप्लाई होता है, तो इसका फॉर्मूला क्या बनता है कि जो भी परपेंडिकुलर जिसको काट रहा है, यानी कि QS काट रहा है, तो ये QS का जो स्क्वायर हो जाएगा इज इक्वल टू, यानी कि ये जो लाइन है QS जो परपेंडिकुलर है इससे, हाइपोटेनियस है, ये हाइपोटेनियस है ना PR, ये P से लेके R क्या है आपका हाइपोटेनियस है, क्योंकि ये 90 के अपोजिट है। तो क्या हो जाएगा, QS square will be equal to दोस्तों ये हो जाएगा PS multiply by SR। ये क्यों हुआ देखो ध्यान से, ये QS आपका किसको परपेंडिकुलर बाइसेक्टर है, किसको परपेंडिकुलर कर रहा है, यहाँ पे PS को और ये SR को कर रहा है, तो इसका जो QS का जो स्क्वायर हो जाएगा वो PS और SR के मल्टीप्लिकेशन के प्रोडक्ट के बराबर हो जाएगा। और ये फॉर्मूला आपको बाय हार्ट कर लेना, याद रख लेना है। और यही फॉर्मूला को हम लोग बोलते हैं geometric mean theorem. GMT shortcut तरीके से मैं याद रखता था इसको बचपन में, मतलब जब मैंने पढ़ा था, ठीक है। तो जीएमटी ये चीज आपको ध्यान में रखना है। ज्योमेट्रिक मीन थ्योरम क्या होता है कि कभी भी आपको इस प्रकार के डायग्राम दिख गए और इसमें कोई भी पूछ सकता है, मतलब ये QS का वैल्यू भी पूछ सकता है, PS का वैल्यू पूछ सकता है, SR का वैल्यू, इस प्रकार से किसी भी तीनों में से किसी चीज का वैल्यू पूछा तो आप बिंदास उसको कैलकुलेट करके इस फॉर्मूले के थ्रू निकाल सकते हो। अब इसी के ऊपर एक और एग्जांपल मैं करवाता हूं, ये तो आपका फॉर्मूला हो गया, लेकिन सेम इसके ऊपर एक एग्जाम्पल करवा रहा हूं, आपको बहुत अच्छी तरीके से समझ में आ जाएगा और इसी टाइप के एग्जाम्पल पूछे भी जाएंगे एग्जाम में, ठीक है। Let's suppose अभी मैं इसको मिटा रहा हूं, पहले आप इसको स्क्रीनशॉट ले लो क्योंकि मैं इसी के बेस पे एक एग्जांपल कराने वाला हूं ज्योमेट्रिक मीन थ्योरम के ऊपर। फटाफट से स्क्रीनशॉट लेते जाओ दोस्तों, ठीक है, देख लो स्क्रीनशॉट ले लिया। अब मैं इसको मिटाने जा रहा हूं, थोड़ा सा मुझे टाइम दे दो, दो सेकंड का, ठीक है। अब देखो यहां पे ध्यान से कि समझ लो आपको एग्जाम में इस प्रकार का क्वेश्चन पूछे जा सकता है। Let suppose, let suppose आपको पूछा है, एक डायग्राम में बना दूं सबसे पहले, आपको पूछा है यहां पे कि एक हमारे पास ट्रायंगल है जिसका नाम है दोस्तों पी क्यू आर, ठीक है ना, एक बहुत बड़ा बढ़िया सा बड़ा सा ट्रायंगल है जिसका नाम है दोस्तों पी क्यू आर, जिसमें पी क्यू आर में यहां पे जो क्यू से है ना, क्यू से एक लाइन यहां पे पास हो रही है जो कि 90 डिग्री बना रही है और इसका नाम है एन, ठीक है। अब यहां पे कुछ वैल्यूज दिए हुए हैं, तो ये पी एन का वैल्यू है 9, फिर यहां पे एन से लेके आर का जो वैल्यू है वो है 16, ठीक है ना, 16 दिया हुआ है। और हमें पूछा है फाइंड करो, किसका वैल्यू फाइंड करने पूछा है हमें, क्यू एन का वैल्यू। क्यू एन किधर दिख रहा है, ये क्यू एन दिख रहा है, ये वाला पार्ट, तो आपको पूछा है फाइंड करो क्यू एन, फाइंड क्यू एन। तो आप इसको कैसे निकालोगे, आपको ये पता है कि ये आपका 90 डिग्री बन रहा है, तो आप सीधी सी बात है जब आपको ये क्वेश्चन एग्जाम में दिखेगा ऐसा, तो सबसे पहले आपके दिमाग में क्या चलेगा कि यार ये किस तरह दिख रहा है, तो आपको देखोगे कि सर ये ट्रायंगल जो बन रहा है ना वो मुझे ऐसा दिख रहा है कि इसमें ना जीएमटी लगेगा, ज्योमेट्रिक मीन थ्योरम लगेगा। तो ये देख के ही अंदाजा, अंदाजा लग गया हमें, ये देख के ही थोड़ा बहुत हमें समझ में आ जाता है ना डायग्राम देख के। तो हम बोल सकते हैं कि सर इसमें ज्योमेट्रिक मीन थ्योरम लगेगा क्योंकि पूछा भी क्यू एन है। तो हमारा एक फॉर्मूला है कि अगर ये ट्रायंगल है हमारा जिसका नाम है पी क्यू आर, ठीक है ना, जिसमें एंगल क्यू जो है वो 90 डिग्री दिया हुआ है और साथ ही में ये भी दिया हुआ है कि ये जो क्यू एन है, ये जो सेगमेंट आपका क्यू एन है ये परपेंडिकुलर है किससे, क्यू एन परपेंडिकुलर है पी आर से, हाइपोटेनस से वो परपेंडिकुलर है। तो ऐसे केस में क्या होता है, हम जो है ज्योमेट्रिक मीन थ्योरम जो है अप्लाई कर सकते हैं। तो by applying the geometric mean theorem ऐसा लिख देंगे हम लोग। और हमारा फॉर्मूला क्या है ज्योमेट्रिक मीन थ्योरम का, कि ये जो होता है लेंथ, ये जो भी रहेगा, क्या है ये क्यू एन, तो ये जो होता है क्यू एन, इसका स्क्वायर जो होता है इज इक्वल टू ये वाला साइड का और ये वाले साइड का मल्टीप्लीकेशन होता है, यानी P N multiply by N R हो जाएगा। ठीक है, P N multiply by N R हो जाएगा। अभी अभी इसके पहले फॉर्मूला देखा ना, उसमें भी एबीसी था, एबीसी था ना कि एक्स वाई जेड था, जो भी था, तो उसके हिसाब से हमने देखा था। अब ये पी क्यू आर है, तो पी क्यू आर के हिसाब से ये क्यू एन का square is equal to P N multiply by N R हो जाएगा। वैल्यू डाल दो इसमें, पी एन का वैल्यू कितना दिया है, नाइन दिया हुआ है, मल्टीप्लाई बाय एन आर का वैल्यू कितना दिया है, सोलह। ठीक है, तो ये Q N square will be equal to nine multiply by sixteen, तो Q N square will be equal to sixteen nine कितना होता है, सिक्सटीन नाइन वन फोर्टी फोर होता है, तो Q N square is equal to one forty four, therefore Q N will be equal to square root of one forty four, under root में चला जाएगा वन फोर्टी फोर, और आप सभी जानते हैं कि एक सौ चौवालीस, वन फोर्टी फोर का स्क्वायर रूट क्या होता है, ट्वेल्व होता है। तो आपका फाइनली यहाँ पे क्यू एन का जो वैल्यू आ जाएगा वो हो जाएगा ट्वेल्व सेंटीमीटर। कितना आसानी से आपने इसका आंसर निकाल दिया, देखो आपका आंसर भी आ गया कि Q N will be equal to twelve centimetre. Clear है, है कि नहीं सिंपल दोस्तों? ट्रस्ट मी, इतना सिंपल सिंपल एग्जांपल इस चैप्टर के अंदर, बस लोगों को करना नहीं आता है, प्रैक्टिस नहीं आता है, रिवीजन नहीं आता है, या फिर वन शॉट आपने नहीं देखा, या फिर कंसेप्चुअल नॉलेज आपको पता नहीं, तो पहले रेगुलर लेक्चर्स तो देख लो यार। ये रिवीजन वीडियो आपको ये बूस्टिंग का काम करेगा, बोलते हैं ना फायर है ऐसा वाला, तो आपको ये चीज देख के ही मजा आ जाएगा, समझ में आ जाएगा। ठीक है, क्लियर है, चलें आगे बढ़े। समझ में आ रहा होगा आपको बहुत अच्छी तरीके से। तो क्यू एन कितना हो गया, बारह सेंटीमीटर हो गया। तो ये था हमारा टॉपिक जिसका नाम था ज्योमेट्रिक मीन थ्योरम, जिसके हेल्प से हमने ये पूरा का पूरा बहुत अच्छी तरीके से एक्सप्लेन आपको कर दिया और एक एग्जांपल भी आपको बता दिया। क्लियर है? अब चले नेक्स्ट टॉपिक की तरफ। और नेक्स्ट टॉपिक क्या होगा, ऑब्वियसली बहुत सिंपल सा टॉपिक है, जो भी चैप्टर का नाम है। चैप्टर का नाम क्या है दोस्तों, पाइथागोरस थ्योरम। तो पाइथागोरस थ्योरम देख लेते हैं, बहुत ईजी है, लेकिन उसके ऊपर क्वेश्चन कैसा आ सकता है, बाई चांस चांसेस कम होते हैं, लेकिन अगर आ गया तो हम लोग इस टॉपिक के थ्रू भी कर सकते हैं। तो इसको मैं थोड़ा सा साइड हट रहा हूं यहाँ पे, ताकि आप लोग इसको फटाफट से क्या करो, स्क्रीनशॉट लेते जाओ। ठीक है, स्क्रीनशॉट ले लो क्योंकि अभी नेक्स्ट टॉपिक पे जा रहे हैं हम लोग। चलो फटाफट से मिटा दो। फिफ्थ टॉपिक, फिफ्थ टॉपिक पे चलते हैं। ठीक है, अब देखते हैं हमारा पांचवा टॉपिक क्या है। Write down topic number fifth. ठीक है, तो टॉपिक का जो नाम जैसा मैं आपको बता रहा था दोस्तों, वो है पाइथागोरस थ्योरम। अब पाइथागोरस थ्योरम क्या है, बहुत सिंपल होता है, ये आप जानते हैं, तो उसका फॉर्मूला डायरेक्ट मैं लिखाऊंगा, लिख देता हूं पहले हेडिंग, पाइथागोरस थ्योरम। ठीक है, अब ये पाइथागोरस थ्योरम क्या होता है, डायग्राम के थ्रू पहले समझने की कोशिश करेंगे। Let's suppose कि आप जो है एक डायग्राम बना रहे हो, ठीक है, let's suppose आप क्या कर रहे हो, यहाँ पे एक डायग्राम बना रहे हो, तो this is your diagram, ठीक है, इसका नाम है ए, इसका नाम है बी, इसका नाम है सी, ठीक है ना, ए बी सी इसका नाम रख दिया मैंने, ठीक है। अब ए बी सी में आप लोग समझ जाओ कि ए बी, बी जो एंगल है वो 90 डिग्री है। यहां पे क्या बोला है, in angle sorry triangle A B C angle B is equal to 90 degree, यहाँ पे 90 डिग्री बोल दिया है। तो अगर इसमें जो एक एंगल होता है 90 डिग्री होता है, तो हम लोग इसमें क्या लगा सकते हैं, by, by Pythagoras theorem, by Pythagoras theorem. तो पाइथागोरस थ्योरम हमारा क्या बोलता है, पाइथागोरस थ्योरम हमारा बोलता है कि इसमें जो हाइपोटेनियस होता है, अब मुझे आप बताओ कि हाइपोटेनियस कौन सा होगा, साइड अपोजिट टू 90, हाइपोटेनियस होता है तो 90 के अपोजिट में कौन है, एसी, तो आपका हाइपोटेनियस हो गया एसी, इसका स्क्वायर इज इक्वल टू एक साइड का स्क्वायर प्लस दूसरे साइड का स्क्वायर, क्योंकि हाइपोटेनियस थ्योरम क्या बोलता है, हाइपोटेनियस स्क्वायर स्टेट्स that, इसका मैं स्टेटमेंट अगर बोलूं, ये देखो ये बहुत सिंपल है, मेरे लैंग्वेज में हम लोग नल्ला बोलते हैं इसका, ये नल्ला एकदम, ठीक है, तो एकदम नल्ला, इसके लिए मैं पूरा का पूरा नहीं सॉल्व करवा रहा हूं, बस आपको बस बता दे रहा हूं कि पाइथागोरस थ्योरम होता है क्या। तो पाइथागोरस थ्योरम क्या बोलता है कि हाइपोटेनियस स्क्वायर, देखो स्टेटमेंट में लिखा देता हूं, तो hypotenuse theorem, sorry Pythagoras theorem बोलता क्या है कि हाइपोटेनियस जो होता है, हाइपोटेनियस इसका square is equal to side का स्क्वायर प्लस साइड का स्क्वायर, ये होता है हाइपोटेन, अ, पाइथागोरस थ्योरम, ये होता है एक्चुअल में <coughs> पाइथागोरस थ्योरम। <coughs> ठीक है दोस्तों, क्लियर है, माफ करना। <coughs> ठीक है, अब हाइपोटेनस क्या है, इसमें एसी है, तो ये एसी का स्क्वायर हो जाएगा, will be equal to, एक साइड क्या है बीसी है, एक साइड का नाम बीसी है, दूसरे साइड का नाम क्या है एबी है, तो ये हो जाएगा BC square plus AB square, या फिर उसको आगे एबी लिख दो, बीसी पीछे लिख दो तो चलेगा, कोई बात नहीं। तो AC square is equal to BC square plus AB square, this is the formula for calculating any side और एनी हाइपोटेनियस, हम लोग कैलकुलेट कर सकते हैं। अब समझ लो कि ये तो चलो फॉर्मूला सर ने पढ़ा दिया, ठीक है, अब इसके ऊपर एग्जांपल्स कैसे पूछे जा सकते हैं आपके एग्जाम में, अगर हाइपोटेनियस के ऊपर पूछेगा तो कैसा पूछेगा, ठीक है। एक बहुत ही बढ़िया एग्जांपल आपके लिए मैं लेकर आया हूं, इसको हम लोग सॉल्व करेंगे, जिसका नाम यहां पे लिखूंगा मैं। तो ये उम्मीद करता हूं कि आपको समझ में आ गया होगा, फिलहाल के तौर पे, फिलहाल के तौर पे ये समझ में आ गया होगा। अब समझ लो इसी के बेस पे एक एग्जांपल है, इसी के बेस पे बहुत ही स्वीट सा सिंपल सा एग्जांपल है, इसको मैं मिटा रहा हूं ताकि आपको मैं एग्जांपल भी लिखाऊं और उसको सॉल्व, सॉल्व भी करा सकूं। तो ये आपको समझ में आ गया होगा, इसको स्क्रीनशॉट ले लो, इसको मैं रफ कर रहा हूं फिलहाल में, ठीक है, इसको मैंने क्या कर दिया दोस्तों, रफ कर दिया। अब समझ लो एक ट्रायंगल दिया हुआ है यहाँ पे, अब ये ट्रायंगल है जिसका नाम है दोस्तों पी क्यू आर, ये ट्रायंगल का नाम क्या है, पी क्यू आर है। समझ लो इसमें आपको बोला है कि पी क्यू में से angle in triangle P Q R में एंगल क्यू जो है वो 90 डिग्री दिया हुआ है, और इसमें पी क्यू का वैल्यू और क्यू आर का वैल्यू दिया हुआ है, ये 9 दिया हुआ है, ये 12 दिया हुआ है, ये आपको दिया हुआ है। और क्वेश्चन पूछा है आपको, फाइंड करो hypotenuse, find the hypotenuse, hypotenuse का जो लेंथ है वो आपको निकालना है। तो कैसे निकालोगे इसको, हाइपोटेनियस कैसे सॉल्व करोगे? तो समझ लो ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में आ गया, आप कैसे सॉल्व करोगे, अरे सर कैसे करें इसको। तो सिंपल सी बात है, ये देख के तो आपको लग रहा होगा कि एक ट्रायंगल है पी क्यू आर नाम का जिसमें एंगल क्यू 90 डिग्री दिया है, बस इतना ही दिया है, क्या करें कैसे निकाले। तो आप एक चीज जानते हो कि कभी भी ऐसा होता है एक ट्रायंगल राइट एंगल ट्रायंगल है जिसमें 90 डिग्री बन रहा है, तो उसमें हम लोग लगा सकते हैं बिंदास बाय पाइथागोरस थ्योरम।
तो हमारा पाइथागोरस थ्योरम के अनुसार, हमारा पाइथागोरस थ्योरम के अनुसार क्या होता है, हाइपोटेनियस का स्क्वायर, हाइपो शॉर्टकट लिख रहा हूं, देखो शॉर्टकट लिख रहा हूं, ठीक है, हाइपोटेनियस को हाइपो बोलते हैं हम लोग शॉर्टकट तरीके से। तो hypo square is equal to side का स्क्वायर प्लस साइड का स्क्वायर, यही पढ़ा है हमने अभी फॉर्मूले में, साइड का स्क्वायर प्लस साइड का स्क्वायर। तो इसमें वैल्यू डाल सकते हैं क्या, तो हाइपोटेनियस क्या है इधर पे, इधर पे हाइपोटेनियस का नाम है पी आर। क्यों पी आर है, क्योंकि 90 के अपोजिट वाला जो साइड होता है वो हाइपोटेनियस होता है। तो हाइपोटेनियस क्या है यहाँ पे, पी आर, तो पी आर का square is equal to side क्या है, दो साइड है, एक तो पी क्यू है दूसरा क्यू आर है। तो एक साइड आपका पी क्यू है उसका स्क्वायर प्लस दूसरा साइड है क्यू आर इसका स्क्वायर, ठीक है, समझ में आ रहा है। अब ये पी आर का square is equal to P Q का वैल्यू कितना दिया हुआ है, 9 दिया हुआ है यहाँ पे, तो पी क्यू का वैल्यू डालेंगे हम लोग 9, इसका स्क्वायर प्लस क्यू आर का वैल्यू जो दिया है वो 12 दिया हुआ है, इसका स्क्वायर। अब इसको सॉल्व कर लेते हैं, तो P R square will be equal to nine square is equal to eighty one plus twelve square is equal to one forty four, ये दोनों को प्लस कर दो, one forty four plus eighty one कितना होता है यार, 225 होता है गेस, ठीक है, दोनों को प्लस करोगे तो 225 होता है। तो P R square is equal to two hundred and twenty five, लेकिन हमें सिर्फ पी आर का वैल्यू चाहिए, पी आर स्क्वायर नहीं चाहिए, हमें सिर्फ पी आर चाहिए। पी आर मतलब हाइपोटेनस है ना, यहाँ पे P R, P R hypotenuse का वैल्यू चाहिए ना, स्क्वायर नहीं चाहिए। तो हमें क्या करेंगे, इसको अंडर रूट में डालना पड़ेगा। तो P R will be equal to under root of two hundred and twenty five, और 225 किसका स्क्वायर रूट है, स्क्वायर रूट क्या है 225 का, 15, यानी कि आपका आंसर आ गया P R will be equal to 15 centimetre. जो भी वैल्यू होगा, यूनिट होगा, वो डाल देना। तो पी आर का वैल्यू कितना आ गया, 15 सेंटीमीटर आ गया। कितनी आसानी से हमने सॉल्व कर लिया, देखो दोस्तों, है कि नहीं, कितनी आसानी से इसको हमने बिल्कुल बेहतरीन तरीके से सॉल्व कर लिया। और इसके चांसेस तो कम है, बट कुछ भी हो सकता है, कभी-कभी पेपर इजी बनाते हैं तो ये लोग पाइथागोरस थ्योरम के भी एग्जाम्पल पूछ सकते हैं, ठीक है, क्लियर है। अब इसको मिटा रहा हूं दोस्तों, इसको मैं मिटा रहा हूं क्योंकि एक बहुत ही बेहतरीन टॉपिक मुझे आपको सिखाना है और वो टॉपिक एग्जाम में है ही नहीं, ठीक है, तो टेंशन मत लेना। मैं आपको एक चीज बता रहा हूं कि ये जो टॉपिक था हमारा पाइथागोरस थ्योरम, ये इस टॉपिक का ऑफिशियली आखिरी टॉपिक था। ऑफिशियली क्यों बोल रहा हूं, क्योंकि इसके बाद भी कई सारे टॉपिक है लेकिन वो आपको एग्जाम में नहीं पूछेगा, वो रिड्यूस सिलेबस के अंदर आ गया, तो वो भी बताऊंगा कि कौन सा है, ठीक है। पहले ये समझ लो कि इसके पहले तक जो भी हमने पढ़ा, क्या क्या पढ़ा दोस्तों, एक छोटा सा मैं आपको याद दिलाऊं तो सबसे पहले अगर आपको याद होगा हमने पाइथागोरियन ट्रिपलेट पढ़ा। क्या पढ़ा दोस्तों, पाइथागोरियन ट्रिपलेट पढ़ लिया। इसके पहले, इसके पहले हमने फिर 30 60 90 डिग्री थ्योरम पढ़ा। फिर हमने देखा दोस्तों 45 45 90 डिग्री थ्योरम पढ़ा। फिर हमने देखा दोस्तों सिमिलैरिटी वाला ट्रायंगल वाला, ठीक है, सिमिलैरिटी वाला देख लिया। फिर हमने ज्योमेट्रिक मीन थ्योरम देख लिया और अभी हमने देख लिया पाइथागोरस थ्योरम। तो इतने सारे जो टॉपिक्स है दोस्तों, इसी के ऊपर एक पूरा का पूरा प्रैक्टिस सेट है जिसका नाम है दोस्तों प्रैक्टिस, प्रैक्टिस सेट नंबर 2.1। ये पूरे टॉपिक्स के ऊपर जो हमने इतने सारे पढ़े ना टॉपिक्स, ये पूरे टॉपिक्स के ऊपर एक प्रैक्टिस सेट है जिसका नाम है प्रैक्टिस सेट 2.1। और ये प्रैक्टिस सेट ऑलरेडी हमने सॉल्व करवाया हुआ है हमारे नॉर्मल रेगुलर लेक्चर वीडियोस में, जो हमने बहुत पहले एक्सप्लेन किए हुए हैं, बहुत पहले से अपलोड किए हुए हैं। तो अगर आप प्रैक्टिस सेट नंबर 2.1 देखना चाहते हो तो प्लीज जाइए हमारे रेगुलर वीडियोस में देख लीजिए, पूरा नीट एंड क्लीन तरीके से एक्सप्लेन किया है, मजा आ जाएगा आपको देख के, इतना बेहतरीन तरीके से कंसेप्चुअल नॉलेज पढ़ाया हुआ है, तो आप जाके वो भी देख लो। और इसी के साथ हमारा जो टॉपिक्स है, ठीक है ना, जो टॉपिक्स है वो समाप्त होता है। लेकिन टॉपिक्स तो समाज समाप्त हो गया, लेक्चर भी कुछ ही देर में समाप्त हो जाएगा, लेकिन एक चीज मैं आपको बताना चाह रहा था कि इसके बाद कुछ टॉपिक्स ऐसे हैं जो है हमने पढ़ाए भी है हमारे रेगुलर लेक्चर वीडियोस में, लेकिन आपको रिड्यूस सिलेबस में नहीं है। तो पहले तो आप इसको स्क्रीनशॉट ले लो, क्योंकि मैं अभी ये वाला पार्ट मिटाने जा रहा हूं, तो आप इसको पहले स्क्रीनशॉट ले लो, ठीक है, ले लो स्क्रीनशॉट, बाद में नोट डाउन करते रहना अपने नोटबुक में, ठीक है। चलो मैं मिटा रहा हूं इसको, इतना पार्ट में मिटा रहा हूं, ठीक है ना, क्योंकि अभी मुझे कुछ यहाँ पे बताना है आप लोग को, ध्यान से देखना, ध्यान से देखो मैं क्या बता रहा हूं, ठीक है। मैं आपको क्या बता रहा था कि हमारा जो अगला टॉपिक है, ठीक है, ये तो हमने पाइथागोरस थ्योरम तक अच्छे से पढ़ लिया, उसके बाद हमारा प्रैक्टिस सेट आ जाएगा, तो प्रैक्टिस सेट ऑलरेडी हमने सॉल्व करवाया हो, तो आप वहां से आप रेगुलर लेक्चर वीडियोस में जाके देख सकते हो। और यहां पे मैं आपको ये बता रहा हूं कि अगला जो टॉपिक्स आएगा हमारा, वो आएगा हमारा एप्लीकेशन। क्या बोलते हैं उसको हम लोग, एप्लीकेशन। किसका? Application of Pythagoras theorem, application of Pythagoras theorem, shortcut में पीटी लिखा है मैंने, पाइथागोरस थ्योरम समझ जाना। उसके बाद एक और बहुत बेहतरीन टॉपिक था जिसको हम लोग बोलते हैं एपोलोनियस, ठीक है ना, अपोलोनियस थ्योरम। ये थ्योरम भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट था, लेकिन आपको पता है कि 25% सिलेबस आपका रिड्यूस हो गया है, उसके अकॉर्डिंगली ये जो एपोलोनियस थ्योरम है इसके क्वेश्चंस एग्जाम में नहीं पूछा जाएगा। और इसके बाद इसी टॉपिक के ऊपर पूरा का पूरा बेस है दोस्तों हमारा प्रैक्टिस सेट, हमारा प्रैक्टिस सेट नंबर 2.2, तो ये भी ऑलरेडी हमने सॉल्व करवाया। तो आपको बताऊंगा कि यहां पे तो हमारा आज का चैप्टर खत्म हो रहा है, आज का सिलेबस खत्म हो रहा है। क्यों? क्योंकि इतना आपको एग्जाम में पूछेगा, लेकिन ये इतना पार्ट ऑलरेडी है इस चैप्टर के अंदर, तो आपको ज्यादा जानकारी के लिए और कंसेप्चुअल नॉलेज के लिए पढ़ना जरूरी है। जैसे मैंने आपको बताया था कि स्टार्टिंग से ही हम पूरा का पूरा चैप्टर, पूरा का पूरा सिलेबस कंप्लीट कराएं, क्योंकि मैं नहीं चाहता कि कोई बच्चा रिड्यूस करके जाए। रिड्यूस आपको एग्जाम के लिए पढ़ना है, लेकिन नॉलेज के लिए आपको पता होना चाहिए। तो अगर आप देखना चाहोगे, कंपलसरी नहीं है, आपको एग्जाम में नहीं पूछेगा, लेकिन आप फिर भी पढ़ना चाहते हो तो एप्लीकेशन ऑफ पाइथागोरस थ्योरम, साथ ही में अपोलोनियस थ्योरम और पूरा का पूरा प्रैक्टिस सेट भी हमने ऑलरेडी हमारे रेगुलर लेक्चर वीडियोस में पढ़ाया हुआ है और अपलोड करके रखा हुआ है। तो अगर आप पढ़ना चाहते हो तो वहां से जाके पढ़ सकते हो, ठीक है। तो इसी के साथ ये पूरा चैप्टर जो है हमारा one shot revision video of this chapter, जिसका नाम है, क्या नाम है, पाइथागोरस थ्योरम, ये यहाँ पे कंप्लीट होता है। और इसी के बेस पे जो प्रॉब्लम सेट है वो भी हम लोग वन शॉट लेकर आ जाएंगे और पूरा का पूरा सॉल्व करेंगे, लेकिन आपको उसके लिए इंतजार करना पड़ेगा। प्रॉब्लम सेट के वन शॉट सीरीज जल्दी शुरू होएंगे तो हम लोग कंप्लीट करवा देंगे, ठीक है, जल्दी से जल्दी। तो यहाँ पे ये चैप्टर कंप्लीट होता है। उम्मीद करता हूँ कि आज का वन शॉट वीडियो मुझे लगता है बहुत ज़्यादा बड़ा तो नहीं बना कंपैरेटिवली, क्योंकि इसके पहले के जो एल्जेब्रा के चैप्टर्स तो डेढ़ डेढ़ घंटे के बने थे, तो ये शायद छोटा ही बना है, ठीक है, पता नहीं कितना घंटे का बना है, लेकिन देखना पड़ेगा मुझे। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको ये पसंद आया होगा। तो जैसा भी लगा है दोस्तों हॉनेस्टी के साथ बता देना, क्योंकि बहुत मेहनत लगती है वन शॉट वीडियो लगातार रिकॉर्ड करना और बिना किसी ब्रेक के। आप जानते हो मैं ब्रेक लेता नहीं हूँ, तो बना दिया और उम्मीद करता हूँ बहुत अच्छी तरीके से मैंने एक्सप्लेन कर दिया होगा। तो अगर आप स्क्रीनशॉट लेना चाहते हो कुछ तो ले सकते हो, साइड हट गया मैं तो वीडियो समाप्त करना चाहूँगा, ठीक है। तो आप लोग को जैसा भी लगा है प्लीज़ हमें कमेंट करके बताना, अपनी राय और सजेशन जरूर से देना। आप लोग से एक रिक्वेस्ट यही करूंगा कि अगर वीडियो पसंद आया, जेन्युइनली अच्छा लगा है दोस्तों हमारा ये वन शॉट रिवीजन वीडियो, तो प्लीज़ ये वीडियो को Like कर देना, ठीक है, दिल से Like करना, क्योंकि आप Like करते हो तो हमारा जो मोटिवेशन है ना वहीं से आता है कि यार आप लोग को पसंद आ रहा है, आप लोग Like कर रहे हो, और कॉमेंट करना अच्छी तरीके से, ठीक है। और साथ ही में दोस्तों को share करना, अपने सारे टेंथ स्टैंडर्ड के फ्रेंड्स होंगे, रिलेटिव्स होंगे, उनके फ्रेंड्स होंगे, उनको पहुंचाओ ये वीडियो, बोलो कि सिर्फ ये वीडियो देख लो, पूरा चैप्टर क्लियर हो जाएगा वन शॉट के अंदर। तो share कर देना जितना हो सके उतना दोस्तों। एंड साथ ही में फर्स्ट टाइम हमारे चैनल पे अगर आए हो आप अगर अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना एंड साथ ही में एक बेल आइकन होता है उसको प्रेस कर देना ताकि फ्यूचर में हम कभी भी कोई भी वीडियोस को अपलोड करेंगे तो आप लोग को नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। ठीक है फ्रेंड्स, तो मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में। ये वीडियो देखने के लिए thank you and good bye.